दोस्तों भगवान के बाद अगर किसी को कोई नई जिन्दगी देता है तो वो है डोक्टर जिन्दगी में कई बार ऐसे पल आते हैं जब लोग जीवन की उम्मीद छोड़ देते हैं लेकिन उस वक्त डोक्टर मोत को मात देकर जिन्दगी को बचा लेते हैं लेकिन कभी मानवता के लिए मिसाल कहे जाने वाले इन डोक्टर्स की छवी अब धुमिल हो चुकी है। पहले जहां इनका सबसे बड़ा लक्षुर करतव्य मरीज की जान बचाना था तो वहीं अब इन सफेद कोट पहने लोगों का सबसे बड़ा मकसद एक ही है। पैसे कमाना। जी हां सही सुना आपने। करने वाले इन डोक्टर्स की संख्या बेहत कम है। लेकिन अगर आप असल में इन सफेद कोट पहने भगवानों के इलाज के नाम पर किये जा रहे गोरक धंदों के बारे में जानेंगे तो आपका दिल तूट जाएगा। कि आपको कब कहा और कैसे लूटा जा रहा है। हलांकि हम यहां यह बिल्कुल भी नहीं कह रहे हैं कि सभी डोक्टर्स ऐसे होते हैं। कुछ डोक्टर्स जो नीशवार्द भाव से अपना धर्म निवाते हैं उनके बारे में हम पहले ही जिक्र कर चुके हैं। यहां बात हो रही है अपना धर्म भूल कर जनता को लूटना अपना सर्वोपरी करतव यह समझने वाले डोक्टर्स की। तो हमें सबसे पहले लूटने की सुरुवात होती है हमारे गली महले में अपनी दुकान खोले बैठे जोला चाप डोक्टर्स से। आपने देखा होगा कि किसी भी होस्पिटल के खुलने के कुछ दिन बाद ही उसमें भारी भरकम भीड दिखाई देने लगती है। लेकिन आखिर कैसे क्योंकि किसी भी नए बिजनिस को सैटल होने में सालो लग जाते हैं। तो इन होस्पिटल में इतनी भीड कैसे बढ़ जाती है। दरसाल इसके पीछे सबसे बड़ा योगदान होता है इन जोला चाप डोक्टर्स का। ये जोला चाप डोक्टर्स सर्दी खांसी जुखाम का इलाज तो आसानी से कर देते हैं। लेकिन जब इनके पास कोई क्रिटिकल केस आता है तो इनके हाथ पाउं फूलने लगते हैं। और अब ये आपको रैफर कर देते हैं। रैफर किया जाता है उस होस्पिटल में जहां से इनको सबसे ज़्यादा कमी सन मिलता है। बेचारे गरीब, लाचार और बेवस आदमे के पास सिवाए इन बड़ी होस्पिटल में जाने के कोई और चारा बचता ही नहीं है। थोड़ा बारीकी से ज़रा इस खेल को समझे। क्योंकि आपको लूटने की सुरुआत आपकी गली और महले से हो चुकी है। लेकिन ये घिनोना खेल यहीं खतम नहीं होता। इलाज की आस में आप भागे भागे इन सूपर स्पेसलिस्ट होस्पिटल में पहुँचते हैं। तो यहां सुरू होता है हमें कंगाल बनाने का खेल। क्योंकि जैसे ही हम यहां पहुँचते हैं तो हमारी दुनिया भर की जाचे लिखी जाती है। जैसे बलड टेस्ट, सूगर टेस्ट, यूरिन टेस्ट। इसमें से कुछ जाचे तो ऐसी होती हैं जो असल मायनों में किसी काम की ही नहीं होती। मरीज जैसे ही इन पैथोलोजी लैब्स में जाच करवाने पहुँचता है तो इन लैब वालों की आँखी चमक उठती हैं। उन्हें लगता है जैसे कोई बकरा उनके पास हलाल होने के लिए आया है। और पैथोलोजी लैब्स वाले मरीज उनके यहां भीजने के लिए डोक्टर्स को कमिशन देते हैं। मतलब साफ है इस नेटवर्क के तार उपर से लेकर नीचे तक सभी जगए एक साथ जुड़े हुए हैं। और खेल अभी रुका नहीं है। इसके बाद नमबर आता है मेडिकल्स का क्योंकि हमें लूटने में इन मेडिकल्स वालों का भी तो एहम रोल है। आपने आलिशान महल जैसे सूपर स्पेशलिस्ट होस्पिटल में बैठा डोक्टर आपको इसके बाद ऐसी दवाई लिख कर देगा जो आपको एक या दुकानों के अलावा कहीं नहीं मिलेंगी। उपर से आपको भली भाती उस दुकान तक पहुचाया भी जाएगा। और ये बात आपने भी कभी ना कभी महसूस जरूर की होगी कि आप कोई दवा लेने गए हो और वो दवा आपको सहर में एक या दो मेडिकल को छोड़ कर कहीं भी ना मिली हो। और डोक्टर्स ने भी आपको उसी दुकान से दवाई लाने के लिए कहा था। तो क्या कभी आपने सोचा है कि इसके पीछे का कारण क्या है। दरसल इसके पीछे होते हैं MR यानी Medical Representative ये MR डोक्टर्स के पास आते हैं और उन्हें कहते हैं कि अगर वो उनकी बनी कंपनी की द आ दिया जाता है और इन सूपर स्पेशलिस्ट होस्पिटल में आने के बाद वो बिमार होने के साथ साथ अब कंगाल भी हो चुका होता है। मरीज उसे पैसे आटना तक तो ठीक था लेकिन सफेद कोट में पहने ये भगवान तो किसी मुर्दे तक को भी नहीं इबार तो पैसे कमाने के चक्कर में ये मुर्दे आदमी को दो से तीन दिन तक वेंटिलेटर पर लिटाए रखते हैं। मरीज के परिवार जन बिचारे उसके ठीक होने की उमीद में इधर से उधर दोड़ते फिरते हैं। ये कभी उनसे दवाईया मंगवाएंगे तो कभ पैसे जमा करवाने को कहेंगे और इस तरह से बस अपना बिल बढ़ाते रहेंगे। आपको वो मूवी तो याद ही होगी गबर इस बैक। उसमें जो कहानी बताई गई थी वो बहुत हद तक आज के होस्पिटलों के परिपेक्षि में सही साबित हो रही है। लेकिन आखिर इन्होंने लोगों की मदद तो की लेकिन पूरी तरह से पेड़ यानि अगर आप पैसे देंगे तो आपके कोरोना का इलाज होगा नहीं तो चलते बनिये। गरीब आदमी बिचार अपने बच्चों को बचाने के लिए अपने घर बार बेच रहा था लेकिन अपने आपको भगवान के बराबर दर्जा दिलाने वाले इन लोगों का दिल उन्हें देखकर जरा भी नहीं पसीजा। के बिल पैसों के लिए जो व्यक्ति कोविड नेगिटिव था उसे भी पोजिटिव दिखा कर अच्छे खासे पैसे एठे गए। लोगों के एक लाग से लेकर 6-6 लाग रुपए तक के बिल बना दिये गए। अब आप ही बताईए वो गरीब आदमी जिसकी दिहाडी 100 रुपए से लेकर 300 रुपए है वो 6 लाग रुपए कहां से लाएगा। वो तो पूरी जिंदगी मिलकर भी ये 6 लाग रुपए नहीं कमा सकता। मरीजों को लूटने प्रमान आपको हाल ही में भी देखने को मिल रहा होगा। कोरोना की जिस जीवन रक्षक दवाई रेमेडिसिवर इंजक्शन की ओरिजिनल कोस्ट 5000 रुपए है। उसे ब्लैक मार्केटिंग के जरिए 20,000 से लेकर 30,000 रुपए तक बेचा जा रहा है। और हमारे देश में र इसमें KGMU के रेजिडेंट डोक्टर और निजी हस्पिताल के डोक्टरों की मिली भगत सामने आई थी। आरोप ये था कि KGMU के रेजिडेंट डोक्टर वेंटिलेटर की कमी बताकर मरीजों को निजी हस्पिताल में रेफर कर देते थे। और वहां निजी हस्पिताल वाले उन मरीजों से मोटा पैसा वसूलते थे और बदले में KGMU के डोक्टर्स को कमिशन दिया करते थे तो समझ रहे हैं आप इस खेल को इस घिनवने नेटवर्क को अब बताईए कहा जाना है इन्हें आखिर इन गरीब और लाचार लोगों के साथ खिलवाड करके और अब तो ये नेटवर्क इतना मजबूत हो चुका है कि इसे तोड़ना काफी मुश्किल है क्योंकि कहीं ना कहीं अब तो गोर्मेंट की शहे भी इन लोगों को मिलने लगी है लेकन अगर आप सतर कुर सचेत रहेंगे तो आप अपने आपको इन सुपर स्पेसलिस्ट होस्पिटल में लुटने से बचा सकते हैं और जतना हो सके इस वीडियो को ज्यादा से ज़्यादा सेयर करें ताकि आपके जैसे ही और लोग इन सूपर स्पेसलिटी होस्पिटल के इलाज की आड़ में किये जा रहे गोरक दंदे की सच्चा इसे आउगत हो। तो बस आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए खुस रही, मस्त रही, हस्ते रही, भगवान करे आप सभी का दिन सुब हो।